कच्छे आम और प्यायस की शहटम बिनाने के लिए थो आम जिए नीव जन चयटम कंने के लिए 3 लड़ declaration में प्याजन के ले लिए… कच्ची आमों को डालने के बाद हमें इसमें कुछ पोदीने के पत्ते डालने हैं इनको अच्छे से बॉश करके ले लिया है अब इसमें एड़ कर देंगे अब इसमें साबुत लाल मिर्च ले रहे हैं आप चाहें तो यहां पर हरी मिर्च जाल सकते हैं लेकि लाल मिर्च का भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब अब इसको ग्रायड करला जेघ को भी अब इसको कुछरे नीकाल लाएं चेटनी को हमें दढ़ बोल में निकाल लिए तो इसके साथ भी जिटनी बहुत ज्यादा अच्छी लगती है पूली पराटे के साथ भी आप इसको इंज्वाइब कर सकते हैं तो देखिए अपनी चटनी को में सर्फ कर लिया और इसके उपर थोड़ा सामनी पोदीना पता लगा दिया इसको में डानिशिंग करने के लिए मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रू बताईएगा आम पोदेनी के मीधी जटनी बनाने के लिए हमने आपका तो इसके साइस में आमनी है और इसको देना पता लिया है इनको हम तोल करके साफ कर लेंगे इसारी दो ठॉक कर लिया है आप हमें ब्राइंडिं जा लेंगे और इस ब्राइंडिंग जाएख में जाए और आम उत्मा बटे रहे हैं कि अब आपकि वाली हरिमिस्ट दे रहे हैं आप इसकी क्वांटिटी कम याज जादा कर सकते हैं अब इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून भर करके सॉम एक टीजपून साबु जीरा हम यहां पर कच्छा जीरा ले रहे हैं दोनों का टीज बहुत ही अच्छा था है सॉम भर जीरे का आप इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून भर करके यह दर्मी के करण इसको में डाल देंगे बहुत ज्यादा सॉंदा फ्लेवर आता है अब इस चट्नी को ग्राइंड कर लेंगे हम यह पर पानी नहीं डाल रहे हैं आप नाय तो थोड़ा बहुत पानी एड़ कर चुकते हैं यह देखिए एक बार हमें इस तरीके से चट्नी को चलाया है यह आपर रुप-रुप के चलाना होगा मेक्सी को तूंकि हमें यह पर पा गषिए बाहुत ही चट्नी को शुचत कर लिया यह जटनी खाने बहुत अच्छे लिए पूरी पराटे के साथ इसको जरूप-रुप करिये गा आप अब हम बनाएंगे कच्छे आम और नारियल की चट्नी तो इसके लिए हमने दो कच्छे आम लिया हैं है तो पत्ता लिया है पुदीने के पत्ते हम यह तोड़ लेंगे और इसका जो इसको अपर रिमूफ कर देना है आप चाहें तो इन इसको फेक सकते हैं या फिर इनको गमले में दुबारा से लगा दीजिए और इनसे इसी तरीके की लिफ निकलाती है इनको आप दुबारा भी में रिमुदीने के तोड़ लिया है और आम के अंदर की इत्लिने कलने के उष्का एम पर कुल दैसकर लें और यह हमारा इमतलिया इसको भी दॉब लिय है हमें बाड़ा रिमेंग समयाओ सची भ्राक्री उतन नर्यक्रशय धना हूं एना यह चाहिता इनल निकशनाना कर यह क्योंकि गर्मियों में पुदीने का सेवन हमारे लिए काफी ज्यादा अच्छा होता है अब जो नारियर कट करके लिया है उसको भी इसमें डाल देंगे अब इसमें आड़ कर देंगे स्वादानुसाल नमक अब अब अबनी चटनी को हम फाइन पीस लेंगे वाव यह देखि लेंगे हमने बॉल ले लिया है इसमें अपनी चटनी को सर्फ कर लेंगे वाव यह देखिए बहुत अच्छी चटनी बनी है आप चाहें तो अपने कार्डिंग यहां पर कंसिस्टेंसी को थोड़ा गाला या पतला कर सकते हैं हमें इसी प्रकार की चटनी पसंद है तो हमने अच्छी बन करके हमारी तयार हो चुकी है अब हम बनाएंगे आम की चटपटी चटनी तो उसके लिए हमने आपर एक बंच यह दनिया पता लिया है उसको हमें अच्छे से बाश करके ले लिया है साथ ही इसके लिया है एक बंच पोदीना पता दो आमों को इस तरीके से हमने चॉप करके ले लिया है पोदीना और धन हुआ डाल देंग चाह से तलाइं है अब में डालने जा रहे हुँ एक सबू सब्त जीरा, अब रिख फून नमग क्लेंगे कि तीखी और चट्पटी कटनी एक सब्सक्राइब वाव यह लीजी हमने अपनी चटनी को सब कर लिया है बहुत ही अच्छी तीखी चटपटी चटनी बनी है हमारी मेरी रेसिपी आपको जरू पसंद आएगी मुझे कमेंट करके जरू बताएगा कि मेरी चटनी की आज की वीडियो आपको कैसी लगी लाइक और शेयर करें मेरे वीडियो को मेरे चैनल इंडियन फूडी फूडी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें बैल आइकन ज़रू दपा दिजेगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल से जल मिल सके थैंक्स वर वाचिंग